एक फोन से दूसरे फोन में hotspot से net kaise connect kare. अगर आपके पास फोन है और फोन से किसी दोस्त आपको मांग रहा है कि भाई थोड़ा hotspot दे दे, लेकिन hotspot का नॉलेज आपको नहीं पता। अगर मान के चलो आपके फोन में internet खत्म हो चुका है, आपका डाटा खत्म हो चुका है, आपके घर पे किसी का फोन है, उससे फोन से आप hotspot लेके अपने फोन में नेट चला सकते हो। और इसी वीडियो में bataunga कि hotspot कनेक्शन कैसे करते हैं एक फोन से दूसरे फोन में। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है। और हाँ, आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हो, इसलिए ध्यान से देखना। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही चैनल Apps ki Duniya में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई आसिफ। तो बिना टाइम वेस्ट करे चलो देखते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट करता हूं, जो वीडियो देख रहे हो अभी आपको इसी क्वेश्चन पहले वीडियो को लाइक कर देना है, और अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो ऑल वाला बेल आएगा ये बेल पे दबा के ऑल दबा देना है, और यहाँ पे ज्वाइन भी हो सकते हो। और ये सब्सक्राइब और ऑल दबाना बिल्कुल फ्री है, कोई भी पैसा नहीं जाता है। इसका फ़ायदा यह है जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन जाएगा। और दोस्तों आप जो वीडियो देख रहे हो सिंपली नीचे कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट आपको कर देना है hotspot शेयर करके, ठीक है। तो अभी मेरे पास ये जो फ़ोन देख रहे हो ये मेरा फ़ोन है और ये मेरा एक दोस्त का फ़ोन है, और मेरा दोस्त मुझसे hotspot मांग रहा है, लेकिन आपको नहीं पता है कि hotspot से एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में ने, कैसे नेट शेयर करते हैं और कैसे नेट connect करते हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से देखो। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, आपका जो फ़ोन है ना, किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन हो, चाहे आपके एंड्रॉयड फ़ोन में आपका नेट खत्म हो गया, आपके घर से किसी से नेट आपके फ़ोन में लेना है hotspot के थ्रू, तो आपको करना क्या होगा, आपके फ़ोन या किसी का फ़ोन ऊपर से क्लिक करना होगा इस तरफ से, एक आएगा, उसके बाद फिर से, उसके बाद यहाँ पे hotspot लिखा रहेगा। अगर यहाँ पे नहीं है तो उंगली से ऐसे कर दो, ऐसे साइड पे करो, साइड पे करने के बाद यहाँ पे मिलेगा। देखो हर एंड्रॉयड फ़ोन में यहाँ पे ये जो hotspot का ऑप्शन है ना, इसमें मिलेगा, तो आपको बस इसमें एक बार दबा देना है। जैसे ही दबा दोगे इसमें इस तरफ से आएगा। उसके बाद यहाँ पे देख रहे हो ट्रेडिंग, थ्रेटिंग और hotspot एक्टिव, तो इसमें आपको क्लिक कर देना होगा। इसमें जैसे क्लिक कर दोगे, इसमें क्लिक कर देने के बाद पोर्टेबल hotspot ऑन होगा और यहाँ पे नाम लिखा रहेगा रेडमी नाइन आई। तो यहाँ पे आपको ये कर देने के बाद आपका जो दोस्त का फ़ोन है ना, जिस फ़ोन में hotspot से connect करना चाहते हो उस फ़ोन में hotspot नहीं, उस फ़ोन में wifi को ऑन करना होगा। जैसे wifi को ऑन करोगे, wifi को ऑन करके इस तरह से पकड़ के रखना होगा, उसके बाद wifi आ जाएगा। और जैसे कि यहाँ पे मेरा hotspot इस फ़ोन का ऑन किया रेडमी नाइन आई, तो दूसरे फ़ोन में आप जिस फ़ोन का hotspot ऑन होगा उस फ़ोन का नाम नहीं आ जाएगा। तो इसमें आपको क्लिक करना होगा। क्लिक कर देने के बाद पासवर्ड पूछा जाएगा, तो आपको पासवर्ड नहीं पता है, तो इसके लिए पासवर्ड पता करने के लिए सेटअप पोर्टेबल hotspot इसमें आपको क्लिक करना होगा। इसमें क्लिक कर देने के बाद ये पासवर्ड वाला जो आग वाला ऑप्शन है ना, इसी आग वाला ऑप्शन में क्लिक कर देना होगा। क्लिक कर देने के बाद ये पासवर्ड मिल जाएगा, तो आपको यही पासवर्ड, सेम पासवर्ड यहाँ पे दूसरे फ़ोन में दे देना होगा जिस फ़ोन में आप नेट connect करना चाहते हो। तो मैं देता हूँ आर ई डी, उसके बाद एम आई रेडमी, उसके बाद वन टू थ्री उसके बाद स्मॉल एक्स, ठीक है। ये देखो पासवर्ड सेम सेम मैंने डाल दिया। डाल देने के बाद मैं connect कर लेता हूँ। connect जैसे कर लिया तो देखो टैप टू शेयर पासवर्ड आया है, इसका मतलब कि connect हो, हो गया है। तो उसके बाद आपको ये बैक कर देना है। बैक कर देने के बाद अभी देखो इस फोन से इस फोन में नेट connect हुआ है और ये नेट कैसे connect किया, वाईफाई के थ्रू connect किया और hotspot से देखो, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो इस फोन में कोई भी डाटा ऑन नहीं है, ठीक है, सिर्फ वाईफाई ऑन है उसका फ़ोन से। अभी मैं इस फ़ोन को रख देता हूँ और इस फ़ोन का जो वाईफाई लिया है, hotspot लिया है, और अभी मैं यूट्यूब पे आता हूँ। यूट्यूब पे आके यहाँ पे देखो बिंदास यूट्यूब चल रहा है। अगर कोई भी वीडियो मैं देखना चाहता हूँ, कोई भी वीडियो, अगर मैं एक वीडियो को प्ले करता हूँ, वीडियो को प्ले करता हूँ, ये देखो वीडियो प्ले हो गया है और ये वीडियो प्ले हो चुके हैं, ठीक है। तो इसी तरह से दोस्तों एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में जो है hotspot से net connect कर सकते हैं।
तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव टू लाइव दिखाया, बिल्कुल इसी तरह से एक फोन से दूसरे और एक फोन में आप इसी तरह से hotspot से नेट कनेक्शन कर सकते हो, hotspot से नेट शेयर कर सकते हो। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो से थोड़ा भी हेल्पफुल लगा और वीडियो पसंद आया तो प्लीज उस वीडियो को लाइक कर देना और हो सके तो इस वीडियो को आगे तक सबको शेयर कर देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।